क्लास नाइन्थ के सभी स्टूडेंट को अपने इस यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Ubians Classes में हार्दिक स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में आप लोगों को practical वन जो कि एक्सपेरिमेंट बेस्ड है, जिसमें आप लोगों को बताया जाए किस प्रकार से preparation of stain temporary mount of onion peel and the human cheek cells, किस प्रकार से आप लोग इस एक्सपेरिमेंट को पूरा करोगे। तो आज की वीडियो बेसिकली रिलेटेड है इस practical पे, तो आप लोग अपनी कॉपी में या फिर practical फाइल में इसे लिखोगे और मैं उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में पूरी वीडियो आ जाएगी। वीडियो देखने के बाद लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलें। हर एक वीडियो पे आप लोगों के लाइक्स आने चाहिए और ध्यान रहे अगर चैनल आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग बात करेंगे एक्सपेरिमेंट की जो आप लोगों के कोर्स में रखा गया है। तो जो प्रैक्टिकल्स हैं उसमें आप लोगों के एक्सपेरिमेंट्स जो रखे हुए हैं उनको आप लोगों को अपनी एक्सपेरिमेंट फाइल में कंप्लीट करते हुए चलना है। तो ध्यान रखें, अगर आप लोग क्लास नाइन्थ में हैं तो आप लोगों के CBSE Board से या फिर एनसीईआरटी जो सिलेबस में आप लोगों के एक्सपेरिमेंट रखे गए हैं उसमें जो सबसे पहला एक्सपेरिमेंट आप लोगों को करना है वो preparation of stain temporary mounts of किसका रखना है, ए और बी दो है, तो एक में अनियन पील्स है और दूसरे में ह्यूमन चीक्स सेल्स। ठीक है, इन दोनों के ही सेल्स के रिलेटेड आप लोगों का एक्सपेरिमेंट करना है। तो एक्सपेरिमेंट वन जो है आप लोगों का अनियन पील वाला, इसको किस प्रकार से आप लोगों को अपनी कॉपी में लिखना है इसको थोड़ा सा आज मैं कंफर्म समझा देता हूँ। उम्मीद करता हूँ आप लोग पूरी वीडियो एंड तक देखोगे और अपनी कॉपी में इसको लिख जरूर लोगे। ठीक है, इसी तरह से सारे जो एक्सपेरिमेंट्स आप लोग कोर्स में रखे गए हैं, practical जो भी आप लोग कोर्स में रखे गए उन सभी की वीडियो मैं बनाता चलूंगा, आप लोग लिखते चलेंगे। ठीक है, एक्सपेरिमेंट वन जो कि अनियन पील से रिलेटेड है, तो इसमें माउंट बनाना है। कैसा माउंट है, सबसे पहले आप लोगों को अपनी कॉपी में लिखना है ऑब्जेक्टिव्स। ऑब्जेक्टिव्स का मतलब होता है उद्देश्य, मतलब किस उद्देश्य के लिए आप लोग ये एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। तो समझ लेते हैं इसको किस उद्देश्य के लिए, to prepare a stain temporary mount of an onion peel and to record observation and draw label diagrams. ठीक है, तो ये जो अनियन पील है उस पर रिलेटेड आप लोग एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं जिसमें आप लोगों को स्टेन टेम्पररी माउंट करना है। मतलब यहाँ पर आप लोग अपनी स्लाइड तैयार करनी है टेम्पररी माउंट के लेकर। इसी तरह के डायग्राम जो भी इससे रिलेटेड होंगे वो आपको बनाते चलना है और रिकॉर्ड करना है अपना ऑब्जर्वेशन कि आपने क्या ऑब्जर्व किया, ठीक है, पूरे एक्सपेरिमेंट में। तो अब बात करते हैं ऑब्जेक्टिव की, ये समझ में आ गया आप लोगों को। नेक्स्ट जो आप लोगों को लिखना है कौन कौन से एक्वायर्ड जो आप लोगों को जिसकी जरूरत होती है, अपैरेटस एंड मटेरियल्स रिक्वायर्ड, ये नेक्स्ट हेडिंग है। इसमें आप लोगों को किस चीज़ों की आवश्यकता होगी अपने एक्सपेरिमेंट में पूरे, तो वही चीज़ आप लोगों को यहाँ पर लिखनी है। तो सबसे पहले जो आवश्यकता आप लोगों को होगी एक अनियन की होगी, an onion, and the second one is glass slide, watch glass, cover slip, forceps and the needle, brush, blade, filter paper, safranin, glycerine, dropper, water and a compound of sorry and a compound microscope. मतलब these are the requirement जो आप लोगों को अपने इस इसका एक्सपेरिमेंट में आवश्यकता रूप से आवश्यक पड़ेंगी। ठीक है, समझ में आ गई बात, कौन कौन सी चीज़ें आप लोगों को आवश्यकता पड़ सकती है, इन्हीं चीज़ों की आप लोगों को आवश्यकता पड़ेगी। इसके बाद जो थ्योरी आप लोगों को लिखनी है, समझनी है, वो इस एक्सपेरिमेंट से रिलेटेड है, वो आप लोग समझते चलें कि हम लोग जानते हैं कि all living organism made up of cells, मतलब हम सभी लोग किसके बने हुए हैं, सेल्स के बने होते हैं, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, सभी लोग किससे बने हैं, सेल्स से मिलकर बने होते हैं, इसलिए हम सेल्स को फंडामेंटल यूनिट ऑफ लाइफ भी कहते हैं। आप लोगों के फर्स्ट चैप्टर बायोलॉजी में ये चीज़ रखी भी गई है। The shape, size and the number of these units vary हो सकते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म में, मतलब ये डिफरेंट हो सकते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म में, किसी में सिंगल सेल हो सकता है, किसी में मल्टी सेलुलर सेल्स हो सकता है। क्लियर समझ में आ गया? The three major components of the cells are cell membrane, cytoplasm and the last one is nucleus. मतलब किसी भी सेल में हमेशा ध्यान रखना है, आप लोगों को तीन चीजें दिखाई देंगी। तो सबसे पहला क्या है? Cytoplasm, cell membrane and the last one is nucleus. Clear हो गया? इन अ प्लांट सेल की अगर बात करें, a cell wall surround the cell membrane, मतलब प्लांट सेल में एक लेयर दिखाई देगी जिसको हम लोग सेल वॉल के रूप में जानते हुए आए हैं, ठीक है। लेकिन प्लांट सेल में कभी भी सेल वॉल नहीं पाई जा सकती। क्लियर समझ में आ गया? सेल वॉल ये एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर होता है प्लांट सेल का, ठीक। अब प्रोसीजर में आप लोगों को क्या लिखना है, क्या चीज है, प्रोसीजर कैसे करना है। Take an onion and remove its outermost peel, मतलब आप लोगों को क्या करना, प्याज लेना है, प्याज के टुकड़े कर लेने हैं, एक टुकड़ा उठा के उसकी जो अपर लेयर, सॉरी, उसकी जो आउटर मोस्ट पील होती है, सफेद रंग का जो उसमें रेशा निकलता है, उसी को निकाल लेना है, ठीक। क्लियर समझ में आ गया? अब क्या करना है सेकंड पॉइंट में, now cut a small part of an inner scale leaf with the help of a blade. तो आप लोगों को क्या करना है, कट कर लेना है small part of the inner scale का, ठीक है। इनर स्केल जो भी होगी उसका जो पार्ट होगा उसको कट कर लेना है। किससे कट कट करोगे? ब्लेड से कट करोगे with the help of blade, ठीक है। सेकंड समझ में आ गया। थर्ड क्या है, सेपरेट कर देना है, अलग कर देना है उस थिन पतली ट्रांसपेरेंट पील को जो आपने अपने प्याज से निकाली थी, ठीक है। And convex surface of the scale leaf with the help of forceps, मतलब फोर्सेप्स एक इंस्ट्रूमेंट होता है, आप लोगों के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ये चीजें मिल जाएगी। तो फोर्सेप्स की सहायता से आप लोगों को वो जो थिन एक आप लोगों ने ट्रांसपेरेंट पील निकाली थी, अनियन पील से निकाला था, उसको क्या करना है, स्केल की सहायता से leaf with the help of forceps की सहायता से बाहर निकाल लेना है। और उसके बाद keep this peel in a watch glass containing water, मतलब वॉच ग्लास पे उसको रख लेना है विद कंटेनिंग वाटर। पानी ध्यान रहे, पानी का इस्तेमाल जरूर करना है क्योंकि सेल्स पानी ना पाकर डैमेज होने लगते हैं, ठीक है। उसके बाद फिफ्थ पॉइंट में आप लोगों को क्या समझना है, add two drops of safranin, ठीक है। सैफ्रेनिन का इस्तेमाल करना है, कितने ड्रॉप्स, दो ड्रॉप्स, है ना। मोस्टली बहुत ज्यादा आप लोगों को सैफ्रेनिन यूज नहीं करना है। अब आप लोग माउंट करेंगे, स्टेन करेंगे in the watch glass to stain the peel. अब स्टेन करने के बाद क्या करेंगे पील को, उसके बाद टेक ए क्लीन स्लाइड, एक स्लाइड लेंगे, उसके ऊपर पुट करेंगे अ ड्रॉप ऑफ ग्लिसरीन, क्योंकि आप लोग एक टेम्परेरी स्लाइड बनाने जा रहे हो तो ग्लिसरीन का इस्तेमाल आप लोगों को करना है, ठीक है। Glycerine, two drop of glycerine you have to use, कहां पर, उसी स्लाइड के ऊपर टू ड्रॉप आप लोगों को यूज करने हैं in the centre of the slide, slide के बीचों बीच आप लोगों को ग्लिसरीन यूज करना है। फिर क्या करना है, with the help of a brush, brush की सहायता से एंड निडल ट्रांसफर, निडल की सहायता से the peel on the slide, slide पर ठीक से रख देनी है, कहां पर, जहां पर आपने ग्लिसरीन रखी थी, ठीक है। ग्लिसरीन के टू ड्रॉप्स रखे थे, ठीक है, स्लाइड के बीचों बीच। Prevent the peel from drying up, मतलब ग्लिसरीन क्या करेगा, इस जो पील हमने निकाली थी इसको सूखने से बचाएगा, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया। अब क्या करना है, carefully cover it with cover slip. अब हम लोग को क्या कर देना है, कवर स्लिप की सहायता से उस स्लाइड पर जो हमने क्या किया था, पील रखा था, उसको कवर कर देना with the help of cover slip and avoid any air bubbles from the entering entering the cover slip. और ध्यान रहे बबल्स भी बिल्कुल नहीं जाने चाहिए, तो इतनी सावधानी से आप लोगों को क्या करना है, कवर स्लिप कवर करना है जिसमें बबल्स बिल्कुल ना जा पाए। नाइन्थ पॉइंट में remove any excessive glycerine with the with the help of filter paper, मतलब रिमूव कर देना है any excessive glycerine with a filter paper. अगर आपको लगता है कि स्लाइड के बाहर या फिर कवर स्लिप के बाहर ग्लिसरीन निकल चुकी है तो आप लोग with the help of filter paper की सहायता से उसको साफ कर देना है, ठीक है। अब टेंथ पॉइंट में अपने ऑब्जर्वेशन को आप लोगों को देखना है। Observe the prepared mount of the peel under the low and the high magnification of a compound microscope. आप लोगों ने कंपाउंड माइक्रोस्कोप का इस्तेमाल किया होगा, उसमें क्या आप लोगों ने देखा होगा, दो तरह के मैग्निफिकेशन टूल्स लगे होते हैं या मैग्निफिकेशन जो उसमें मिरर लगी रहती है उसमें आप लोग देखोगे तो मैग्निफिकेशन लेंस लगे होते हैं, सॉरी मैग्निफिकेशन लेंस लगे होते हैं, उसकी सहायता से आप लोग देख सकते हो। एक तो लो होता है और एक दूसरा हाई होता है, तो दोनों की सहायता से आप लोग क्या करेंगे, अपने ऑब्जर्वेशन को देखोगे और जो ऑब्जर्वेशन आप लोगों ने देखा उसी को आप लोगों को अपनी कॉपी में लिख देना है। क्या लिखना है, a large number of rectangular cells are visible, मतलब लार्ज नंबर ऑफ रेक्टेंगुलर जो सेल्स थी वो दिखाई देने लगी, ठीक है। These sales लाई होती हैं close to each other with the intercellular spaces, ठीक है, इंटर सेलुलर स्पेसेस के बिल्कुल करीब होती हैं, बिटवीन देम, उनके बीचों बीच। These cells are surrounded by the distinct cells wall, ठीक है, समझ में आ गया। जो सेल्स होती हैं वो डिस्टिंक्ट सेल वॉल से घिरी रहती हैं क्योंकि ये प्लांट सेल हैं, ठीक है, क्लियर समझ में आ गया। These cells have a dark stain nucleus and a large vacuole in the centre. तो आप लोगों को अपने ऑब्जर्वेशन में जो भी सेल से रिलेटेड टॉपिक, जो भी सेल से रिलेटेड कैरेक्टरिस्टिक फीचर थे सब दिखाई देने लगे। अब बात करते हैं क्या चीज, किस चीज की, ए बी की। तो इसमें है क्या, methods of separating an onion peel, structure of an onion cells under under the microscope. तो इसमें आप लोग 450 मतलब आप लोग जूम करके भी देख सकते हैं। प्रिकॉशंस थोड़ा सा ध्यान रखना कि क्या चीज़ आप लोग को चेतावनी दी जाती, किस चीज़ की आप लोग सावधानियां बरतनी है, तो इसको थोड़ा समझ लेते हैं। ध्यान रहे, over staining and understaining should be avoided. तो ओवर स्टेनिंग बिल्कुल नहीं करना है, अंडरस्टैंडिंग इसका मतलब सॉरी अंडरस्टैंडिंग भी बिल्कुल नहीं करना है, इसको ध्यान से रखना है। सैफ्रेनिन का जो यूज आप लोग करेंगे तो उसको भी ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा सैफ्रेनिन यूज नहीं करनी है और बहुत ज़्यादा ग्लिसरीन का प्रयोग भी नहीं करना है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान में रखते चलेंगे। सेकंड है folding the peel should be avoided. ध्यान रहे जो पील आप लोगों ने प्याज से निकाली थी, अनियन से निकाली थी, उसको बिल्कुल भी फोल्ड आप लोगों को नहीं करना है, no need to fold it. और ध्यान रहे फोल्ड हो जाए तो इसको सही से आप लोग कवर स्लिप पे कवर करके रखें, ठीक है। नेक्स्ट है स्लाइड पर कवर स्लिप की सहायता से कवर करके रखें। थर्ड पॉइंट में clean and dry glass slide and cover slip should be used. ध्यान रहे अगर स्लाइड गंदी है तो इसको साफ कर लें, वॉच ग्लास गंदा है तो इसको साफ कर लें, ध्यान रहे पानी शुद्ध है, साफ हो। नेक्स्ट है फोर्थ पॉइंट में cover slip should be put carefully avoiding any air bubbles. Air bubbles बिल्कुल नहीं आना चाहिए जब आप कवर स्लिप से क्या कर रहे हो, कवर कर रहे हो स्लाइड को, ठीक है। क्लियर समझ में आ गया। फर्स्ट एक्सपेरिमेंट का जो ए पार्ट था अनियन पील से रिलेटेड, वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। इसकी रिलेटेड वीडियो आप लोगों को बहुत जल्द ही दी जाएगी, दिखाई जाएगी, बताई जाएगी और समझाई जाएगी। अब बात करते हैं अनियन पील के अलावा सेकंड जो आप लोगों का एक्सपेरिमेंट था जो रिलेटेड टू द चीक्स क्या था, एक सेल्स था, ह्यूमन सेल्स था, मतलब अभी तक आप लोगों ने बात की थी प्लांट सेल से रिलेटेड टॉपिक की, अब बात करेंगे एनिमल सेल से रिलेटेड। तो क्या करना, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्या है, इसका उद्देश्य क्या है, to prepare a stain temporary mount on a human cheek, ठीक है। ह्यूमन सेल्स के बारे में बात हो रही है यहाँ पर, and to record the observation and draw the label diagram. तो साथ में डायग्राम भी बनाते हुए चलना है। फिलहाल तो अभी बात करते हैं अपरेटस एंड मटेरियल रिक्वायर्ड, कौन कौन सी चीज़ों की आप लोगों को आवश्यकता होने वाली है। तो सबसे पहले टूथपिक, क्योंकि आप लोग जो सेल्स निकालोगे वो अपने दांतों के बीचों बीच, मतलब दांत के अंदर से निकालोगे, ठीक है। क्यों थोड़ा सा अजीब लग रहा होगा, लेकिन जो चीक्स है तो वो कहाँ से आप लोगों को ऑब्जर्व मिलेगी, वो टूथपिक की सहायता से ही आप लोग निकाल पाओगे। सेकंड है slide, cover slip, filter paper, needles, brush, watch glass, methylene blue पे dropper, glycerine, water and the compound microscope, जैसे उसमें आवश्यकता थी वही चीज, लगभग वही चीजें इसमें भी आवश्यक आप लोगों को आवश्यकता पड़ेंगी, ठीक है। थ्योरी में आप लोगों को समझा देता हूँ, थ्योरी में क्या है, हम लोग जानते हैं एनिमल सेल्स आर यूजुअली क्या होते हैं, इरेगुलर इन शेप होते हैं, इनका कोई शेप नहीं होता। They do not have a cell wall, cell wall बिल्कुल नहीं होती है एनिमल सेल्स में। They are surrounded by a cell membrane and the contain cytoplasm, ठीक है, एंड न्यूक्लियस। यहाँ पर सेल मेम्ब्रेन, साइटोप्लाज्म और न्यूक्लियस, मतलब यहाँ पर सेल वॉल की कोई भी बात हम लोग नहीं करेंगे। प्रोसीजर में आप लोग किस प्रकार से जो माउंट करना है इसको थोड़ा समझ लेते हैं। सबसे पहला काम आप लोग करना है with the help of the flat end of a wash toothpick gently scrape the inside your cheek, मतलब अपने दांतों के अंदर आप लोगों को टूथपिक का इस्तेमाल करना है और वहां से क्या करना है, दांतों के ऊपर से वो टूथपिक को आपको रगड़ना है, जिसमें सेल्स जो आप लोगों की होगी वो उसमें आ जाएगी, ठीक, समझ में आ गई बात। Place the scraping in the centre of the clean glass slide, उस ग्लास स्लाइड पर वही टूथपिक आप लोगों को साइड सेंटर रख देनी है। Add a drop of water, added a drop of methylene blue, ठीक है, मेथिलाइन ब्लू का इस्तेमाल करना है आप लोगों को, कहां पर इस्तेमाल करना है, drop of water, added a drop of methylene blue, वही जो स्लाइड आप लोगों ने लिया तो उसके ऊपर इस्तेमाल करना है। आफ्टर वन मिनट क्या करना है, एक मिनट के बाद रिमूव कर देना the extra water mix with the methylene blue by slightly tilting this slide, ठीक है, न, तो सॉरी टिल्टिंग the slide. तो यहाँ पर बात की जा रही है एक मिनट के बाद आप लोगों को रिमूव कर देना, ये ध्यान रहे। वाटर मिक्स जहाँ पर आप लोगों ने मिक्स किया था विद मिथाइलिन ब्लू के द्वारा by the slightly tilting the slide, ठीक है, टिल्टिंग द स्लाइड की जो कवर स्लिप की आप लोगों ने सहायता से जो है कवर किया था उसी की बात हो रही है यहाँ पर। फिफ्थ पॉइंट में देख लेते हैं, put a drop of glycerine. अब आप लोगों को क्या करना है, माउंट करना है with the help of glycerine की सहायता से over the stain scraping and the cover it gently with the cover slip, मतलब put a drop of glycerine, उसी स्लाइड पर आप लोग ग्लिसरीन का इस्तेमाल करना है ओवर the stand जो भी आप लोगों ने स्टेन किया था, ठीक है, समझ में आ रही पूरी बात। Scraping and cover it gently with the cover slip, और क्या करना है, कवर स्लिप की सहायता से उसको जेंटली ध्यान से, ध्यानपूर्वक इसको ढक देना है। सिक्स पॉइंट में रिमूव द एक्सेस ग्लिसरीन, जैसे उसमें आप लोगों ने किया था फर्स्ट एक्सपेरिमेंट में ग्लिसरीन जो एक्सेस था, ज़्यादा ग्लिसरीन थी जो साइड साइड निकल चुकी थी, उसको आप लोगों को रिमूव कर देना है। क्लियर समझ में आ गया? Remove the excessive glycerine under the, using the filter paper, clear हो गया। नेक्स्ट है observe the scraping under the low and the high magnification of a microscope. ठीक, सेवेंथ, सेवेंथ वाला पॉइंट और जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट का सेवन पॉइंट था वो आप लोगों को कॉमन लग रहा होगा। बिल्कुल वही चीज़ करना है, मैग्निफिकेशन की सहायता से, अपने कंपाउंड माइक्रोस्कोप की सहायता से आप लोगों को अपने ऑब्जर्वेशंस को देखना है। तो दिखा क्या ऑब्जर्वेशन में, इसको देख लेते हैं। सबसे पहले ऑब्जर्वेशन में removing epithelial cells from the buccal cavity using a toothpick, ठीक है, बकल कैविटी से यूजिंग अ टूथपिक की सहायता से cheek cells are seen under a microscope दिखाई देते हैं। ठीक है, many flat oval irregular cells are seen दिखाई दे रहे थे, जिसमें द सेल मेम्ब्रेन इंक्लोजेस था, किसके, hyaline cytoplasm and an oval dense nucleus के साथ जुड़ा हुआ था। Then cell wall is absent थी वहां पर, एज इन ऑल सेल, किसमें, एनिमल में, तो ये एब्सेंट ही होती है सारे एनिमल सेल्स में। अब प्रिकॉशंस को थोड़ा समझ लेते हैं, सावधानियां थोड़ा समझ लेते हैं, चेतावनियां थोड़ा समझ लेते हैं, क्योंकि ध्यान रखना है अपने एक्सपेरिमेंट में अगर आपने ये सावधानी नहीं बरती तो आप लोगों का एक्सपेरिमेंट फेल हो सकता है due to lack of precautions. ठीक है, समझ में आ गई क्या बात करते हैं। The cheeks surround, sorry the cheeks should be scraped gently avoiding any injury. ध्यान रखना कोई भी इंजरी नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल आप लोगों को टूथपिक का इस्तेमाल बहुत ही बारीकता से करना है। सेकंड है over staining and under staining of the cells should be avoided. ध्यान रखना ओवर स्टेनिंग बिल्कुल नहीं करनी है, अंडर स्टेनिंग बिल्कुल नहीं करनी है। नेक्स्ट है cover slip should be place carefully avoiding the entry of air bubbles. Air अब एयर बबल्स बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, इसको सावधानी से आप लोगों को कवर स्लिप जो है स्लाइड पर कवर करना है। ठीक है, फोर्थ पॉइंट में a dry and clean glass slide and the cover slip should be used. ध्यान रहे जो भी स्लाइड आप लोग यूज कर रहे हैं शुद्ध, सॉरी वो साफ होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए, गंदी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, तो इसका इस्तेमाल करना है आप लोगों को। The cheek cells should be spread properly to avoid the folding. ध्यान रखना वही चीज़ जो आपने पहले एक्सपेरिमेंट पढ़ी कि ऐसे एक्सपेरिमेंट करते समय आप लोगों को बारीकता का ध्यान देना है, सही तरीके से आप लोग को अपने स्लाइड पे अपनी जो माउंटिंग करनी है, तो इसलिए ध्यान रहे आप लोग अगर चाहते हैं आपका ऑब्जर्वेशन एकदम सही निकले, आप लोगों को सही से माउंट दिखाई दे, तो आप लोगों को ये सावधानियां बरतनी होंगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को पूरी प्रॉपर समझ में आ गई होगी। practical या फिर एग्जामिनेशन फाइल में आप लोगों ने ये जो नोट्स लिखवाया गया है आज, ये आप लोग लिख लोगे और उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पूरा वीडियो समझ में आ गया होगा। छोटे-छोटे पॉइंट्स जो थे, टर्म्स थे, बायो के जो टर्म्स होते हैं वो भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट आप लोग जरूर करोगे और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसी तरह की वीडियो पाने के लिए आप लोगों को चैनल को सब्सक्राइब करना जरूरी है और लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलें। धन्यवाद पूरी वीडियो देखने के लिए।